So dear students, respected parents, स्वागत है आपका एक बार फिर हमारी YouTube चैनल आदर्श उनलाइन पे और इस बार हम आपके सामने पूरा solution लेकर आए है Chapter 3 के EVS का तो आप इस वीडियो को अंतक देगे हमारी चैनल को subscribe करें प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि दूसरे जो भी question paper है जब हम upload करें तो उसका solution आपको नजर आए या उसकी notification आपको मिल जाए तो प्लीज सब्सक्राइब करें और अधर स्टूडन्स को ये share करें Thank you So नमस्ते दोस्तो Dear students, respected parents and all the teachers, स्वागत है आपका हमार YouTube channel आदर्शन लाइन पे और आज हम देखने वाले है Periodical assessment test English medium के लिए Standard 3 का environment August 2020 marks 25 and timing is given 1 hour So सबसे पहले हम solution की तरफ गौर दरते हैं और इस बार जो हमको solution है वो मैंने आपके सामने रख रहा हूं Question number 1 में we have to identify and connect the plants on and the tree leaves based on the shapes given below सबसे पहला जो shape दीख रहा है हमको जो उसके साथ हम 3rd वाला connect करेंगे यानि उसके लिए आ जाएगा तुलसी 2nd वाला जो है उसके लिए 5th option चूज करेंगे और 5th हमारे पास है पीपल 3rd वाला जो है वो mango tree के लिए है इसलिए उसके साथ 3rd के साथ first choose करेंगे 4th जो है उसके लिए हम second choose करेंगे 5 जो है वो नीम ट्री का है नीम का पत्ता है सब जानते है तो 5th के साथ हम 4th option choose करेंगे तो ये तो काफी आसान था Now let's move to the question number 2 Question number 2 में match the following pairs यहाँ पर हमको relations के बारे में पूछा है इसलिए हम उसको फटा-फट कर लेते हैं और मैंने यहाँ पर उसको connect करके बताया बच्चो आप देख लो दियान से इसे मामी दिया हुआ है तो हम ले लेंगे मामी के लिए मामी के लिए मामी एंड फोई के लिए ले लेंगे फादर सिस्टर तो आप यह solution द्यान से देख लें मैं आपको थोड़ा वक देता हूँ आप इसका screenshot ले ले या इसको stop करकर आप इसको देख सकते हैं Now let's move to the question number 3 Question number 3 में हमको पूछा classify the following into animals they drink water with their tongues and drink water with their lips तो यहाँ पर हमको सबसे पहला number जो दिया था वो है snake तो snake को हम first group में रखेंगे second is cow cow को हम two में रखेंगे goat को भी हम two में ही रखेंगे and four five यानि cat and dog जो है वो अपनी टंग से पानी पीते हैं उसको यहाँ पल ले लेंगे after date question number four में हमको बताया के write the water resources हमको बताने जहाँ से हमको पानी मिलता है in a given grid there are some places where water is found find any five of them and write their write down their name तो हम यहाँ पर पहला ले लेंगे waterfall, पानी का जर्ना lake, sea spring भी यहाँ पर लिखा है river भी लिखा है वैसे हमको five दे tap भी हमको मिल गया तो वो भी लिख दिया है आप यह पान्च लिखेंगे सिर्फ तो भी चलेगा इसके बाद जो सबसे important है इस chapter के अंदर इस paper के अंदर question number five from which of the following edible dishes can be prepared or cooked? example, सुखडी जो है वो wheat में से बनती है बजिया जो है उसके लिए हम चने का अटा इसके अमाल करते है इसलिए हम यहाँ पर gram flow लिखेंगे लाडवा में भी वई यूज होता है पैंडा के लिए हम खोवा लिखेंगे बिस्किट जो है वो wheat में से बनते है जंडरली और खिचडी के लिए हम rice यूज करते है तो यह बहुत ही आसान paper था question paper देको हम लोगों ने सिर्फी से 3-4 minutes के अंदर solve कर लिया आप भी इसके screenshot ले लो और अभी भी मैं कह रहा हूँ अगर आपने हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe कर ले और बैल आइकन को खास क्लिक करें ताकि जब भी हम papers upload करें आपको फुरान उसकी notification मिल जाए